Hi friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? तो आज देखो मैं वीडियो लेके आई हूँ socks का, एड़ी वाले socks हैं और इसमें भी अंगूठा बनाना भी सिखाऊंगी और एड़ी बनाना भी सिखाऊंगी। अब आप बोलोगे एड़ी क्या नई चीज़ है, लेकिन मैं नए तरीके से एड़ी सिखाऊंगी जिसमें पैर से socks इधर उधर नहीं भागता। सिंपल एड़ी से तो ऐसा होता है कि पैर अगर थोड़ी छोटी बड़ी रह जाती हैं तो इधर उधर भागता socks, लेकिन ये बिल्कुल फिटिंग में आती है ये वाली एड़ी और बनाने में भी आसान है। तो ये देखो मैंने इस तरह की ऊन ली है, ओसवाल वूल है, ये स्पेशल socks के लिए होती है ये। तो आप कोई भी ऊन ले सकते हो, पर इसकी लाइफ थोड़ी ज़्यादा होती है क्योंकि अब मेहनत करनी है तो थोड़ी ये है कि थोड़ा ज़्यादा चल जाए, तो इसकी लाइफ थोड़ी ज़्यादा होती है, स्पेशल socks के लिए होती है, कम घिसती है ये। तो इसके लिए मैंने देखो ग्यारह नंबर की सिलाई ली है। अगर आपकी पतली ऊन है तो आप बारह भी ले सकते हो, आपके ऊन के ऊपर डिपेंड है। अगर मोटी है तो आप दस भी लगा सकते हो, लेकिन मेरी ऊन ठीक है, मोटी है, लेकिन फिर मैंने ग्यारह नंबर की सिलाई ली है। तो बताती हूँ मैं, जेंट्स socks बना रही हूँ मैं आठ नंबर के लिए। तो आठ नंबर पैर के लिए मैंने देखो ये डाले हैं साठ फंदे। साठ फंदे में काफ़ी हैं। अगर आप अपने लिए बना रहे हो तो फिफ्टी फोर चौवन फंदे आपके लिए बहुत हैं, क्योंकि लेडीज़ का पैर थोड़ा सा पतला होता है। तो ये देखो ये मैंने डबल ऊन से और डाल दिया है ये, और ये बॉर्डर बना लिया है। बॉर्डर अपनी इच्छा से आप कितना भी लंबा कर सकते हो, ये आप पे डिपेंड है। ये मैंने चार उंगल किया हुआ है, आप कितना भी कर सकते हो इसको। तो ये मैंने लंबाई पूरी कर ली है। उसके बाद कोई फंदे घटाने बढ़ाने नहीं है, सिंपल बुना है। ये मैंने लंबाई पूरी कर ली, जितनी आपको इसकी लंबाई चाहिए उतना आप कर सकते हो, क्योंकि कई एंकर लेंथ पहनते हैं, कई थोड़ी ज़्यादा पहनते हैं। तो ये मैंने तो नौ इंच किया है, ये आप अपने हिसाब से कर लेना। तो ये मेरी लंबाई पूरी हो चुकी है। सिंपल बनाया है मैंने, आप इसमें कोई डिज़ाइन भी डाल सकते हो, अच्छा लगेगा। और सबसे बड़ी बात है ये कि अगर आप मतलब ये कि पैरों में बिल्कुल फिक्स चाहते हो तो यही बॉर्डर आप एंड तक भी बना सकते हो, अच्छा लगेगा ये भी। और कोई डिज़ाइन डालना अपनी इच्छा से आप डाल सकते हो। तो ये अब हम कर लेते हैं इसको, लंबाई हमारी पूरी हो गई है। अब ये हाफ फंदे जितने साठ फंदे हैं तो तीस फंदे बुनूंगी मैं। ये देखो तीस फंदे बुन के फिर बताती हूँ आपको।
तो ये तीस फंदे बुन लिए हमने, तीस इस साइड रहेंगे, तीस इस साइड है। तो हम यहीं से टर्न हो जाएँगे अब, इस तरह यहीं से मुड़ जाएँगे हम। इसको नहीं बुनेंगे, इसको इसकी सिलाई में ही रहने देंगे। तो इसी को बुनना है अब हमने। तो इसको हमने चार उंगल बुनना है, चार उंगल बुनना है इसको सीधा उल्टा ही। तो देखिए मैंने वन साइड बुन ली है और ये मैंने चार उंगल बुनी है, देखो ये चार उंगल। अगर आप थोड़े छोटे का बना रहे हो, दस बारह साल के बच्चे का, तो आप तीन उंगल भी ले सकते हो। और एक और दो साल के बच्चे का तो मैंने आपको पहले बना के दिखाया है, उसमें मैंने दो उंगल लिया था। तो इस हिसाब से जैसे हमारी एड़ी है उस हिसाब से हम इसको लेंगे। ये चार उंगल है हमारा, नहीं तो आप एड़ी नाप लेना अगर आपको ऐसे पता नहीं चल रहा तो। तो अब मैंने क्या करना है, ये तीस फंदे हैं तो इनको मैं अब तीन जगह डिवाइड करूँगी। तो अभी दो हिस्से में बुन लेती हूँ। तो दो हिस्से में मेरे हो गए बीस। अभी बताती हूँ आपको, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस। ये उन्नीस ले लिए। अब हमने क्या करना है, जो ये वाला बीसवां फंदा है, बीसवां, इसको हम उतार लेंगे और इसको जो इस ये दस फंदे हमारे लेफ्ट बचे हैं इसमें से हम इसको इसको बुन लेंगे और अब इसको इसमें से निकाल देंगे। तो हमने दो का एक कर दिया, देखो इस तरह से। अब देखो उल्टी साइड बताती हूँ मैं आपको। ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, मतलब हमने दस दस फंदे लेने हैं, दस इस साइड, दस इस साइड और दस बीच में, तो तीस हो गए हमारे। अब ये नौ ले लिए मैंने, तो दसवें फंदे को मैं इसके साथ, इस साइड वालों के साथ दो का एक करूंगी, तो ये दो का एक हो गया। अब मैं यहीं से मोड़ दूंगी, इसको नहीं बुनना मैंने अब, और यहीं से इसको मोड़ दूंगी। ये आप एक दो सिलाई देखोगे आपको समझ में आ जाएगा। तो ये बीच वाले हमारे दस ही रहेंगे, ये बीच वाले तो हमारे दस ही रहेंगे और आसपास वाले हमारे घटते चले जाएंगे। तो ये देखो दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, नौ हो गए। दसवां हमने उतारना है ये वाला, और यहाँ से लेना है अब हमने, ये देखो, और इसमें से इसको उतारे हुए में से निकाल देंगे ताकि ये, ये सीधी सीधी लाइन आए हमारी, ये वाली। इस लाइन की वजह से हम इस तरह घटाते हैं। ये तो सिंपल दो का एक भी कर सकते हैं। अब हमने फिर वापस मुड़ गए हैं इसे। देखो ये हमारे घट रहे हैं, ये हमारे अब देखो आठ ही रह गए, एक दो तीन चार, ये आठ रह गए। ये बीच वाले हमारे दस के दस रहेंगे। दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ, नौ हो गए। और दसवें फंदे को हमने इसके साथ बुनना है इस तरह से, दो का एक। उल्टी सिलाई में हम नॉर्मल दो का एक करेंगे। अब यहीं से मोड़ देंगे हम इसको, तो अब यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ, और ये दसवें को उतार के इसके साथ बुन लेंगे और इसमें से निकाल देंगे। ये हमारा, ये देखो इस तरह से आएगा। अभी मैं बुन लेती हूँ तब आपको समझ आएगा। एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ, और दसवें फंदे को इसके साथ, इसके साथ बुनना है। ये बुन दिया। बस इसी तरह से हमने इसको बुनते जाना है। कब तक बुनेंगे हम? जब तक हमारे ख़त्म नहीं हो जाते साइड वाले बिल्कुल। हम इनको साइड वालों को बिल्कुल फिनिश कर देंगे और बीच वाले हमारे दस के दस ही रहेंगे, तब तक हमने इसको बुनना है। बस देखो हमारे फिनिश हो गए दोनों साइड से, साइड वाले फंदे बिल्कुल ख़त्म हो गए। तो इस तरह से आएगा ये कुछ, ये देखो। अब हमने क्या करना है, ये जो सीधी सिलाई है हमारी इसको बुनेंगे, क्योंकि उल्टी सिलाई में ख़त्म हुए हमारे। तो दस फंदे हम इस तरह से बुन लेंगे। बहुत इजी और परफेक्ट एड़ी बनती है। ये देखो अब हमने ये जो चार उंगल हमने ये बनाया था एक्स्ट्रा ये एड़ी के लिए, तो हम यहाँ से फंदे उठाएँगे। देखो इस तरह से, इस, इस तरह से। तो दस फंदे हमने घटाए तो दस ही उठाएँगे हम यहाँ से, बराबर अंतर पे उठाने हैं आपने ये इस तरह से, जैसे बुनते हैं बस वैसे उठाना है, बराबर डिस्टेंस से। पाँच छः, बस इस तरह से उठाने हैं आपने ये, दस ही उठाने, इससे ज़्यादा नहीं उठाने। तो हम इनको बुन लेंगे। ये बीस फंदे हो गए हमारे बुनने को। फिर हमने इस साइड से उठाने हैं, उल्टी सिलाई को बुन के फंदे हमने उठा लिए हैं। अब जो ये साइड वाले फंदे हैं, ये वाले जो तीस बचे हैं, इनको हम अब बुन लेंगे। अब हमने वैसे बुनना है जैसे हम बुनते आ रहे थे, क्योंकि एड़ी हमारी बुन चुकी है। अब हमने बस पैर की लंबाई पूरी करनी है, जितना हमारा पैर है बस उतनी पूरी करनी है। मैं आपको बताती हूँ कहाँ तक करनी है। ये अपने पैर से नाप के ही आप करोगे, जितना हमारा पैर लंबा है उतनी हमने लंबाई करनी है इसकी। अब फिर उसके बाद पंजा घटाना बताती हूँ आपको और अंगूठा बताना कि परफेक्ट अंगूठा कैसे बनाना है कि देखने में सुंदर भी लगे और परफेक्ट आए। ये हमारी अब सिलाई होगी। अब हमने सीधा सीधा बुनना है इसको, इस तरह से आ गया हमारा ये। अब हमने कहाँ तक बुनना है मैं बताती हूँ। ये देखो, ये है जो बस एड़ी को फंसाना है आपने यहाँ पे। ये एड़ी हमारी फंस गई यहाँ से और हमने यहाँ तक इसको बुनना है अब, यहाँ तक। उसके बाद हम इसके पंजा घटाएंगे और अंगूठा बनाएंगे। ये हमारी पूरी हो चुकी है। एक बार मैं आपको दिखा दूँ लंबाई हमने कैसे देखनी है इसकी। ये देखो, ये हमने इसमें एड़ी को एड़ी में फंसाना है, ये इस तरह से। ये देखो, यहाँ आना चाहिए हमारा, ये हमारा अंगूठा है। अब यहाँ आ गई तो हमारी लंबाई ये पूरी हो गई है। तो अब हम अंगूठा बनाएंगे। तो अंगूठे के लिए हमने ये, अगर आपको जेंट्स का है तो आप यहाँ से दस फंदे ये और दस लास्ट वाले, इनको पहले बुन लेते हैं हम, तब उतारेंगे। ये दस फंदे, ये तीन चार पाँच छ सात आठ। अगर आपके बच्चे का है तो आप आठ, आठ फंदे बहुत हैं। अगर मतलब जेंट्स का है तो दस फंदे, ये, ये दस फंदे हमने ले लिए। तो इसको हम बाद में भरेंगे। ये हमने उस, आ, उसमें रखना है ऑल पिन में, या किसी में भी आप भर के रख सकते हो, सुई में, जिसमें भी आपके भर के रखने हैं। ये, ये हमने दस फंदे लेफ्ट करने हैं यहाँ से अभी। तो ये सीधी सिलाई में बताती हूँ मैं आपको। लास्ट वाले दस फंदे हैं हमारे ये वाले, इनको हम इसमें ऑल पिन में भरेंगे। तो ये देखो सेफ्टी पिन में, सॉरी, इन फंदों को हमने अभी कुछ नहीं करना, इसी में रहने देंगे। ये हो गई, तो इसको हमने छोड़ दिया। अब यहीं से हम बैक हो जाएंगे। अब हमने ये देखना है हमारा और कितने फंदे हमारे बचे हैं। दस यहाँ से निकाल के दस हमारे ये निकल गए इधर से, दोनों कोनों से हमने दस दस निकाल दिए। अब सेंटर में देखना है हमने कितने फंदे बचे हैं, तो उसके हमने हाफ करने हैं। हाफ पे आपने यहाँ पे मार्कर लगाना है। तो अभी बताती हूँ मैं आपको। एक दो, दोनों साइड हमने दस दस छोड़ दिए हैं। ये, ये सेफ्टी पिन में हमने भर लिए हैं।
और अब ये हमने सेंटर का ये वाला, ये जो सेंटर का दस इस, बीस इस साइड हो गए, बीस इस साइड बच गए, और ये सेंटर का एक हमने इसमें ये मार्कर से वो कर लिया है, जिससे हमें इसका पता चल जाए। तो अब हमने बुनना है, जैसे आप स्वेटर में वी शेप बुनते हो ना गले की, बस सेम वही बुनना है आपने, वही घटाने हैं, तीन फंदों का एक करना है। तो इसमें भी दो तरीके होते हैं घटाने के, मैं बताती हूँ मैं आपको। देखिए हम ऐसे भी कर सकते हैं इसको, दो का एक यहाँ कर लिया और दो का एक हमने यहाँ कर लिया, ऐसे भी कर सकते हैं, और वी गले की तरह भी हम घटा सकते हैं। तो ये हो गया हमारा, इसको इसमें भर लेंगे और ये वाला हम निकाल देंगे इस तरह से, इसको निकाल देते हैं। ये दोनों हमने बुन लिए, दो का एक कर लिया। फिर हमने जो उतारा था इसको हम इस तरह से इसमें से निकाल देंगे। तो ये हमारी ये फली जैसी आ गई सीधी। अब हमने बाकी के बचे हुए बुन लेने हैं। उल्टी सिलाई में हमने कुछ भी नहीं घटाना, उल्टी सिलाई को हम ऐसे रहने देंगे। फिर सीधी में फिर बताती हूँ मैं आपको एक बार और। ये देखो अब हम सीधी सिलाई में आ गए दोबारा से। तो ये क्या करना है हमने, ये, ये वाला है जो ये, इसको तो हम उतार लेंगे और इसको इस साइड डाल देंगे। इसको हम इस तरह सिलाई में ले लेंगे बिना बुने। तो इन दोनों का हमने एक करना है और अब इसको इसमें से इस तरह निकाल देंगे। ये हमने वी शेप वाला वो करना है यहाँ पे, बस ऐसे हमने घटाना है सीधी सिलाई में, उल्टी सिलाई उल्टी। हमारी लंबाई पूरी हो गई है। तो लंबाई पूरी कैसे होगी, कैसे पता चलेगा, ये हमने अपना अंगूठा देखना है। ये वाला देखो, ये यहाँ से नापना है हमने इसको, ये चीज़ ये वाली हमने यहाँ से नापनी है। अंगूठा पूरा हो गया। तो अगर आपने और दो चार सिलाइयाँ देखनी है अंगूठे के हिसाब से, उस हिसाब से हमने इसको, जो ये उंगली है हमारी, बस इतना करना है। तो अभी ये हाफ ले लिए मैंने उल्टी सिलाई में, और इसको देखो आप चाहो तो सिलाई से बंद कर सकते हो, लेकिन आपको मैं सुई वाले सिखाती हूँ आज। सिलाई से भी आप इसको घटा सकते हो, बट हम सुई से करेंगे। अब ये देखो, ये है जो इसमें धागा है हमारा, तो हम यहाँ से लेंगे, यहाँ से और यहाँ से, जैसे सिलाई से बुनते हैं उसी तरह लेना है हमने ये। अब इसको हम उतार देंगे इस साइड वाले को, ये उतार दिया। अब हमने इसको लेना है, इस वाले को और इस, इसको इसको, दोनों को लेना है हमने। और हमारी तरफ़ सुई आ रही है, बस यही ध्यान रखना है इसमें, सुई हमारी तरफ़ आ रही है और हमने जिस तरफ़ सुई आएगी उस तरफ़ वाला हमने फंदा उतारना है। ये उतार दिया। अब हम यहाँ से पीछे को लेंगे सुई, एक बार आगे एक बार पीछे। ये देखो अब सुई हमारे पीछे गई तो हमने ये वाला बैक वाला उतारना है, उतार दिया। अब हमने फिर दोबारा से इस तरह से, बहुत इजी है। इसमें क्या होता है, सिलाई हमारी दिखती नहीं है कि हमने कहाँ से बंद किया है। ये देखो एक बार पीछे की साइड गई तो हमने पीछे वाला फंदा उतार दिया। अब हम दोनों को फिर दोबारा से ऐसे बुनेंगे तो हम आगे वाला उतार देंगे। ये देखो आप पूरा ही देख लो, समझ में आ जाएगा। इस बार हमारा पीछे गया तो ये उतार दिया। इसी तरह हम स्वेटर के कंधे वगैरह सिल सकते हैं तो हमारी सिलाई दिखती नहीं है। ये देखो, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मैंने एक वीडियो डाला हुआ है, कभी आप स्वेटर वगैरह बनाओ तो आपको आइडिया नहीं होता कि कितने फंदे डालने हैं हमने किसके स्वेटर में, तो वो वीडियो ज़रूर देखना। उससे हमारे को किसी को पूछने की ज़रूरत नहीं होती कि हमने कितने फंदे डालने हैं, क्योंकि कई बार आइडिया नहीं लगता, हमारा स्वेटर छोटा या बड़ा हो जाता है। तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो वो वीडियो। बस इसी तरह से बुनना है, बहुत ईजी है। देखो बस हो जाएगा बंद हमारा। अभी मैं दिखाती हूँ किस तरह होता है बंद। देखिए सुई से बंद हो गए हैं। देखो ना तो इस साइड से पता चल रहा है हमने सुई से बंद किए हैं, और देखो इस साइड से बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा है। देखो लग रहा है आपको हमने बंद किए हैं सुई से, कितनी सुंदर फिनिशिंग आती है। बस यही है कि सिलाई नहीं दिखती हमारी, अगर हम सिलाई से बंद करते हैं तो अलग सी दिखती है, और इसमें हमें कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो मैं अंगूठा बताता बताती हूँ आपको। तो अब ये जो हमारे दस और दस बीस फंदे हैं, इनको बुनना है हमने इकट्ठा करके अब दोनों को एक ही सिलाई में डाल लेंगे इन दोनों को, और फिर बुनते हैं अंगूठे की लंबाई तक। अंगूठे की लंबाई अब पूरी हो चुकी है, बस दो सिलाई तीन सिलाई और डालनी है हमने इसमें। तो अब हमने क्या करना है, लंबाई थोड़ी सी कमी है हमारी, हल्की सी, तो अब हमने यहाँ दो का एक करना है। देखो एक फंदे को हम ऐसे बुन लेंगे, यहाँ हमने दो का एक कर लिया इस तरह से, इसमें से निकाल के। अब हमने सेंटर पॉइंट पे ये देखो आधे फंदे कर लेंगे हम, ये देखो एक दो तीन, ये हो गया हमारा आठ, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार। तो ये हमारे अब चार फंदे बीच वाले बच गए, देखो। आठ इधर हैं, आठ इधर हैं और ये बीच वाले हमारे चार फंदे हैं। तो हम इसको इस तरह करेंगे, दो का एक कर देंगे यहाँ पे। या आप वैसे बना सकते हैं जैसे वी शेप के आपने पहले बनाया था उसमें, पंजे में। तो अब इसको उतार के इस तरह से इसको बुन लेंगे और उतारे में से इसको निकाल देंगे। तो ये चार के दो हो गए, देखो ये वाले। अब इसको बुनेंगे हम और यहाँ ये जो लास्ट के हमारे तीन फंदे बच जाते हैं, ये वाले तीन फंदे बच गए, तो हमने यहाँ ये दो का एक कर देंगे और इसको हम ऐसे बुन लेंगे और उल्टी सिलाई उल्टी। एक बार वो बता देती हूँ मैं आपको, ज़्यादा सिलाई नहीं डालनी, बस चार छः ही डालनी है, चार सिलाइयाँ बहुत हैं हमारे वास्ते। ये देखो आ, इसको उतार लिया, सॉरी इसको पहले बुन लेते हैं हम पहले वाले को, और इसको हमने उतार लिया, इसको बुन लिया और इसमें से इस तरह निकाल देंगे। ये हो गया। और अब इसको बुन के ये जो हमारे सेंटर वाले दो फंदे हैं, ये वाले दो फंदे हैं, देखो ये, तो हमने इसको और इस साइड वाले को इस तरह दो का एक ये बुन लिया। इसी तरह हम यहाँ पे दो का एक इसको उतार के और इसको इस तरह से ये दो का एक उतारते हम इसलिए ताकि हमारी ये शेप अच्छी आए, ये चीज़ हमारी इधर उधर ना भागे। ये लाइन कितनी सुंदर आ रही है, इसलिए उतारते हैं हम इसको। अब ये सेकंड जो हमारे तीन बच जाएंगे लास्ट वाले, ये जो है इनका हम दो का एक करेंगे और इसको हम ऐसे बुन लेंगे, उल्टी सिलाई फिर उल्टी। तो उल्टी सिलाई हम ज़्यादा नहीं बुनेंगे इसको। ये हो गया हमारा, आधा ले लेंगे हम इसको, आधे फंदे, और जैसे हमने सुई से सिला था अभी वैसे सिल लेंगे हम। और आपने एक सिलाई और लेनी है तो ले सकते हो आप, ऐसा कुछ नहीं है। तीन तीन छः, तीन तीन छः, बस अब हम इसको ले लेंगे, हाफ हाफ हो गया। और सुई से हम वैसे बंद कर लेंगे जैसे हमने पंजा किया था। ये हमारा अंगूठा बन जाएगा और इसको बंद हो गया और ये हमारा अंगूठा बन गया। अब उल्टी साइड से हम इसको सिल लेंगे, सिल लेंगे। अब हमने इसको सिल लेना है बस, चाहे सीधी साइड से लो चाहे उल्टी साइड से, अब वो आपकी मर्जी है। मैंने आपको सीधी साइड से पहले वीडियोस में बताया हुआ है कि कैसे सिलना है और उल्टी साइड से भी। बस इसी तरह हमने इसको सिलना है। बस आपने ये ध्यान देना है। अब अगला आप वो बनाओगे वो जो socks, तो ये तो हमने बना लिया, इस साइड को किया था, और अगले की एड़ी हमने इस साइड करनी है, दूसरे वाले की इस साइड। बस ये आपने ध्यान देना है। इस साइड वाले हमने चार उंगल बुनना है और बाकी सेम ही बुनेगा जैसा है। बस एड़ी का ध्यान रखना है आपने, इस साइड से बुननी है अब।
तो देखिए एड़ी कितनी परफेक्ट आई है हमारी, कितना सुंदर लग रहा है। और ये ये अंगूठा और ये पंजा देखो कितना सुंदर आया, बिल्कुल फिटिंग में आया, कितना सुंदर लग रहा है। ये देखो। तो ये हमारे महज दो बॉल में बन के तैयार हो जाएँगे दोनों socks हमारे। और ये है कि अगर आपने बच्चे को बनाना है तो फंदे थोड़े कम लेना अंगूठे के, और बाकी जेंट्स के लिए ये परफेक्ट है बिल्कुल। और देखो कितना सुंदर बना है। अब इस socks में मेरा एक बॉल लगा है, मतलब दो बॉल में हमारे दो socks बनते हैं इस लंबाई में। तो ये अगर आपको बनाया हो मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और अगले वीडियो का आप इंतज़ार करें तब तक। Thank you.